Hello and welcome back to my channel. तो हम पढ़ रहे थे ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी। इसमें आज हम पढ़ेंगे डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी, जो हमें बता रखा है सेक्शन नंबर 403 में। <clears throat> तो 403 में हमें जब बता रखा है कि डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी कब होगी, कि जब आप डिस डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट कन्वर्ट कर लेंगे उस मूवेबल प्रॉपर्टी को अपने ओन यूज़ के लिए, तो आपको पनिशमेंट हो सकती है दो साल या फिर फ़ाइन या फिर बोथ। तो इसमें क्या क्या इम्पोर्टेंट है कि आप डिसऑनेस्टली मिसअप्रोप्रिएट कन्वर्ट करते हैं उस मूवेबल प्रॉपर्टी को अपने ओन यूज़ के लिए, तो वो डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी हो जाता है। इसमें एक अगर पर्सन को कोई प्रॉपर्टी मिलती है और वो उस टाइम किसी किसी भी पर्सन की पोजेशन में नहीं होती, ठीक है, तो वो उस प्रॉपर्टी को ले सकता है और उस प्रॉपर्टी को उसे प्रोटेक्ट करने के पर्पज़ से रख सकता है जब तक कि उसका ओनर नहीं मिल जाता है। ठीक है, जब तक, और अगर उसने क्या कहते हैं उसको यूज़ कर लिया तो वो डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी हो जाता है। ठीक है, इसका जो एक हम एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं, एक इलस्ट्रेशन पढ़ लेते हैं। इसका इलस्ट्रेशन में हमें बता रखा है कि एक जो ए टे एक है, ए है, उसने जेड की प्रॉपर्टी ले ली और जेड के पोजेशन से उनने ले ली वो, और उनने क्या कहते हैं गुड फेथ में ली ए ने प्रॉपर्टी जेड से कि वो उस प्रॉपर्टी को लेके और जिसकी भी वो प्रॉपर्टी है, जिसको भी वो प्रॉपर्टी बिलोंग करती है, वो उस प्रॉपर्टी को पहुंचा देगा। तो यहाँ ए जो है वो थेफ्ट का गिल्टी नहीं है, मगर जब ए को पता चलता है कि उसने जो है जो प्रॉपर्टी ली थी उसने वो अपने ओन यूज़ के लिए इस्तेमाल कर ली है, तो यहाँ पे वो जो ए है वो गिल्टी हो जाएगा डिसऑनेस्ट मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी में। अब हम पढ़ लेते हैं 404। तो इसमें बता रखा है कि dishonest misappropriation of property possessed by deceased. तो इसमें अगर आप कोई पर्सन मर गया है और उस मरे हुए पर्सन के ऊपर से उसकी अंगूठी अंगूठी निकाल लेते हैं तो और उसे फिर बेच के अपने ओन यूज़ में इस्तेमाल करते हैं, तो ये, ये क्राइम होता है और इसकी सज़ा सात साल तक होती है। अब हम आ जाते हैं criminal criminal breach of trust. तो criminal breach of trust में एक पर्सन को प्रॉपर्टी से प्रॉपर्टी को एंट्रस्ट किया जाता है और वो उस प्रॉपर्टी को डिसऑनेस्टली मिस मिसअप्रोप्रिएट कर लेता है और या फिर उसे अपने ओन यूज़ के लिए, अपने पर अपने खुद के लिए उस प्रॉपर्टी को कन्वर्ट करके बेच के कुछ भी करके अपने यूज़ के लिए कर लेता है और उस प्रॉपर्टी को डिस्पोजेस कर देता है और वो वायलेशन करता है किसी भी लॉ का, जो कि लॉ का वो वायलेशन करता है और जो उसे ट्रस्ट के द्वारा दी गई प्रॉपर्टी थी वो उस प्रॉपर्टी को मतलब हटाता है। इसमें हमें क्या कहते हैं, एक, एक क्या कहते हैं हमें एक्सेप्शन दे रखा है। एक्सेप्शन इसमें बता रखा है कि जो भी एम्प्लॉयर है, जो भी एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड और एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस फंड, इन सब में जो एम्प्लॉयर होंगे उन्हें एग्जेम्प्ट कर रखा है कि जो एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूशन देगा वो वेजेस जो होंगी वो एम्प्लॉय को क्रेडिट में दे सकता है। और अगर वो डिफ़ॉल्ट करता है इस पेमेंट में, इस इस पेमेंट में और इस फंड में अगर वो डिफ़ॉल्ट करता है तो वो वायलेशन होगा और criminal breach of trust में वो आएगा। ठीक है, अब हम पनिशमेंट पढ़ लेते हैं criminal breach of trust की, वो हमें 406 में दे रखी है। तो 406 में हमें तीन साल की पनिशमेंट इसकी दे रखी है। 410 पढ़ेंगे अब हम सीधा stolen property. तो stolen property क्या होती है कि जब एक प्रॉपर्टी का पोजेशन जो है चोरी द्वारा या एक्सटॉर्शन द्वारा या रॉबरी द्वारा ट्रांसफ़र किया जाता है। मान लीजिए एक चोर ने कोई एक ये प्रॉपर्टी चोरी करी और इस प्रॉपर्टी को चोरी करके अब उनने सेल कर दिया इस एक ए पर्सन को। इस चोर ने, जेड जो था वो चोर था और जेड ने चोरी करके अब इस प्रॉपर्टी को सेल कर दिया ए पर्सन को, तो जो ये प्रॉपर्टी होगी वो अब stolen property मानी जाएगी। ठीक है, तो इसमें क्या कहते हैं, एक क्या कहते हैं प्रॉपर्टी जो होती है वो प्रॉपर्टी का पोजेशन ट्रांसफ़र करा जाता है थेफ्ट, एक्सटॉर्शन या रॉबरी द्वारा। और जो प्रॉपर्टी होती है वो क्रिमिनली मिसअप्रोप्रिएट करी जाती है। इसमें क्या कहते हैं criminal breach of trust commit की हो जाता है stolen property में। और अगर stolen property उस पर्सन के पोजेशन में आ जाती है जो पर्सन उसका लीगली एंटाइटल था उस पोजेशन का, तो वो प्रॉपर्टी तो वो प्रॉपर्टी stolen property फिर उसके बाद stolen property नहीं रह जाती है। 411 पढ़ लेते हैं। 411 में बता रखा है डिसऑनेस्टली रिसीविंग stolen property. तो अगर आप डिसऑनेस्टली किसी stolen property को रिसीव करते हैं या रिटेन करते हैं और आपको पता है कि ये जो प्रॉपर्टी है ये चोरी की प्रॉपर्टी है, तो आपको तीन साल का <clears throat> तीन साल की सज़ा और फाइन होगा।
415 पढ़ लेते हैं। 415 में हमें बता रखा है cheating. तो cheating में हमें बता रखा है कि जब आप किसी एक पर्सन को डिसीव करते हैं, बहलाते फुसलाते हैं या फ्रॉडुलेंटली डिसऑनेस्टली उस पर्सन को बहला फुसला के कोई प्रॉपर्टी उससे डिलीवर करवाते हैं, ठीक है, तो वो cheating में आता है। और उस पर्सन की जो कंसेंट है, उस पर्सन की जो कंसेंट है उसके ख़िलाफ़ प्रॉपर्टी रिटेन कर लेते हैं और इंटेंशनली आप उस पर्सन को बहलाते फुसलाते हैं या कोई ऐसा काम करवाते हैं ताकि वो उस काम को करने से भूल जाए, और जब वो उस काम को करने से भूल जाए तो किसी दूसरे पर्सन की बॉडी, माइंड या रेपुटेशन पे भी अगर हानि पहुंचती है तो वो भी cheating में आता है। इसमें क्या कहते हैं, डिसऑनेस्टली कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट जो होते हैं वो भी cheating होता है। इसमें जैसे कि मान लीजिए मैं एक घोड़ा लेने गया और क्या कहते हैं मैंने उससे पूछा कि ये घोड़ा सही है, और वो घोड़ा क्या कहते हैं लंगड़ा था, मगर उसने बताया नहीं मुझे कि घोड़ा लंगड़ा था, तो ये cheating होगा क्योंकि उनने कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट करा था और उनने बताया नहीं मुझे। अगर वो मुझे बता देता तो ये cheating नहीं होता, और अगर वो मुझे बता देता कि ये घोड़ा लंगड़ा है और फिर भी मैं ख़रीद लेता तो फिर वो फिर मेरे पे लाइबिलिटी नहीं रह जाती, क्योंकि फिर वो कह सकता था कि मैंने सब सब सच बात बता दी थी। ठीक है, अब हम आगे पढ़ लेते हैं। आगे हमें बता रखी है cheating बाय पर्सोनेशन, जो कि है 416 में। तो इसमें बता रखा है कि जब आप कोई आप क्या कहते हैं पुलिस ऑफिसर बन के या कोई पब्लिक अथॉरिटी की तरफ से बन के आप कोई ड्रेस व्रेस पहन के ड्रेस व्रेस पहन के आप एक वो करते हैं, उस ये शो करते हैं कि आप ही वो ऑफिसर हैं, तो आपको इसमें सज़ा मिलेगी। 419 में इसमें सज़ा दे रखी है। 419 में जो हमें सज़ा दे रखी है वो तीन साल की सज़ा दे रखी है पर्सोनेशन की। ठीक है, 417 पढ़ लेते हैं। cheating की पनिशमेंट 417 में दे रखी है, जो कि एक साल तक होएगी, एक साल तक की cheating की पनिशमेंट है। और 420 पढ़ते हैं अब हम। 420 में हमें बता रखा है कि आप cheating कर रहे हैं ताकि आप कोई क्या आप क्या कहते हैं कोई प्रॉपर्टी की डिलीवरी ले सकें, तो आप cheating कर रहे हैं और डिसऑनेस्टली उस पर्सन को बहलाते हैं ताकि बहलाते फुसलाते हैं ताकि वो उस पर, उस प्रॉपर्टी की डिलीवरी कर सके या फिर कोई वैल्यूएबल सिक्योरिटी को बना सके, ऑल्टर कर सके या फिर उसे उसे डिस्ट्रॉय कर दे या फिर किसी वैल्यूएबल सिक्योरिटी पे साइन या सील लगवाते हैं, तो ये 420 में आ जाता है, जिसे 420 भी कहते हैं। इसमें वैल्यूएबल सिक्योरिटी आता है।
425 में हमें मिसचीफ के बारे में बता रखा है। तो मिसचीफ क्या होता है, जब जब क्या कहते हैं किसी एक पर्सन, एक जो पर्सन है वो आपका रॉन्गफुल लॉस करना चाहे या फिर पब्लिक को डैमेज पहुंचाना चाहे या फिर किसी पर्सन को डैमेज पहुंचाना चाहे, उसकी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रक्ट डिस्ट्रॉय करना चाहे, है ना, या फिर उसकी वैल्यू जो है उस, उस प्रॉपर्टी की वो गिराना चाहे, तो वो मिसचीफ में आता है। ठीक है, इसमें क्या कहते हैं, ये एसेंशियल नहीं होता कि उस पर्सन की इंटेंशन क्या थी, बस वो बस उसमें क्या कहते हैं वो उसे लॉस, अगर वो क्या कहते हैं कोई लॉस या डैमेज पहुंचा रहा है ओनर को या उसकी प्रॉपर्टी को इंजरी पहुंचा रहा है, तो वो मिसचीफ में आएगा। और इसमें ये, इसमें क्या कहते हैं ये सफिशेंट होता है कि वो अगर रॉन्गफुल लॉस कर या फिर डैमेज करता है किसी प्रॉपर्टी को जो कि उस पर्सन की नहीं है, तो वो मिसचीफ में आता है। 426 में हमें मिसचीफ की पनिशमेंट दे रखी है। 426 में हमें मिसचीफ की पनिशमेंट दे रखी है जो कि थ्री मंथ होती है। 430 में अगर आप रॉन्गफुली डाइवर्ट करते हैं वाटर को, अगर आप किस कोई वाटर को रॉन्गफुली डाइवर्ट करते हैं। 431 में अगर आप कोई पब्लिक रोड या ब्रिज या रिवर या चैनल को इंजरी पहुंचाते हैं तो उस, उसमें आपको सज़ा मिलेगी। 434 में अगर आप कोई लैंडमार्क को 434 में अगर आप कोई लैंडमार्क को हानि पहुंचा रहे हैं तो आपको इसमें सज़ा मिलेगी। 436 में अगर आप आग लगा देते हैं या आ, क्या कहते हैं कोई एक्सप्लोजिव बम लगा देते हैं ताकि कोई घर उड़ा सकें, तो 436 आपके ऊपर लगेगा। 440 आपके ऊपर तब लगता है जब आप मिसचीफ कमिट करते हैं और उसकी क्या कहते हैं प्रिपरेशन करने के बाद प्रिपरेशन करने के बाद आ, आ, आप आप जो हैं उसकी डेथ कॉज कर देते हैं। तो जब डेथ कॉज हो जाती है तो आपको पाँच साल तक की सज़ा हो जाती है मिसचीफ में। अब क्रिमिनल ट्रेसपास हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तब तक आप मेरी बाकी वीडियोस देखिए और पढ़िए। धन्यवाद।